केमिस्टरी बुक टू चेप्टर नंबर वन हम लोग लास्ट कुछ लेक्चर से प्रियॉडिक ट्रेंड्स को डिसकस कर रहे हैं और लास्ट लेक्चर के अंदर हमने प्रियॉडिक ट्रेंड्स देखे थे प्रियूव से प्रियू अधि लेक्ट्रिक्टर एलेक्ट्रिक्ल कंड्डद्स के इस लैक्चर के अंदर हम लोग अगें प्रियूडिक ट्रेंड्स इसकस और यह फाइनल टॉपिक है प्रॉडिक्ट ट्रेंड्स का जो के इलिमेट्स के हवाले से है प्रॉडिक्ट टेबल के अंदर और आज हम लोग जो फाइनल चीज देखेंगे वह है हाइड्रेशन एन्थॉल्पी या हाइड्रेशन एनर्जी ठीक है सबसे पहले तो यह के हाइड्रेशन एनर्जी पे जाने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि डैसोलूशन क्या होती है प्रिजूशन क्या होती है या मिक्स्चर जब आप बनाते हो सुलूशन या आप अपनी प्रिविश क्लास इसके ने चेप्टर पर चुक है ना सुल्यूट्स के सॉल्वेंट्स और सुलूशन के तो ड्रिजूशन भी कुछ ऐसी ही जीज़ है आपको बहुत सी सिंपल सी एक एक एक्जैंपल देता हूँ आप इसरा की एक्जैंपल से आप देखते रहते हो कि आपके पास कोई पानी पड़ा हो है किसी एक जार के अंदर ठीक है और आप बीच में थोड़ा सान नमक डाल दे आपके इस नमक दाल देते हो नमक एन एस लूचै तो थोड़े बात वह नमक क्या होते है पानी के अंदर मिक्स हो जाता है नमक बीच बीच में पानी के अंदर डिजॉल्व हो गया इस प्रॉसेS को हम कहते है इस आई जोलूशन बेसिकली बैटरों पे यह रहा होता है कि ज स्के डिटेल्स में जाते हैं कि वह इनर्जी क्या होती है और कैसी होती है हम इसके बात यह जाते हैं कि जब वह स्प्लेट हो जाएंगे तो यह यह यू बन जाएंगे ठीक है? और होगा यह कि water के जो molecules है water का molecule कैसा होता है? H2O H2O एक oxygen और दो hydrogen कि है और यहाँ पर आपके लॉन पेर होते हैं हैं।। इसे जैसे यह जो हैं यह एक्जैट्टी आज़ादोगे नहीं होते हैं嗯 नहीं होते ठीक है। थोड़ा ऑन्द होता है। एक इसका negative end होता है oxygen चुके इलेक्ट्रो नेगटिव है ज्याता hydrogen के निसपद तो एक इसका partially negative end होता है और ये दोनों hydrogen's partially positive हैं ठीक है कि water जो है वो polar molecule है अब इस वजह से होगा ये कि चुके आपने पानी के अंदर dissolve किया है NaCl को तो वो जो na के particles हैं इसके गिर्द आपके पास H2O इस तरीके से आने लग जाएंगे कि इनका जो positive polar end है वो point करेगा sorry मैंने सारे positive कर दिये यह वहला trend होगा आपके अंदर chlorine के साथ यहां पे मैं chlorine लिख देता हूं for example let's say chlorine यहां पे आपके पास chlorine minus है तो यहां पे water का जिसमे positive end आ रहा है ना वो वाली side आपके साथ attach होती जाएगी H and again H O H H O ठीक है और यह इससे attract करेगा इसी तरह sodium जो होगा sodium positively charged है उसके गित जो negative end है यह वाला इसकी तरफ attract होगा ठीक है और कुछ stabilize करने की कोशिश करेगा और इस process में energy system की थोड़ी सी reduce होगी जब system की energy थोड़ी सी reduce होगी तो basically वो energy कहा जाएगी वो energy जो है वो system emit करेगा वो release कर देगा वो इस energy को और उस energy को हम क्या कहते हैं hydration energy या इसको hydration पर जाने से पहले इसको आप define कर दो let's say dissolution energy क्या define करेंगे हम इसको dissolution energy ठीक है अब होता यह है कि जब आपका solute जो होता है अब इसमें आपने देखा dissolution में एक solute होता है और एक solvent होता है जब आपका solute कोई gaseous आइन हो और आपका solvent जब water हो तो उस case में जो dissolution energy होती है हम उसको नाम देते हैं hydration energy ठीक है यह special case है hydration energy वैसे तो आप oil के अंदर भी कोई चीज डाल सकते हो आप किसी भी solvent के अंदर डाल सकते हो ना जब water के अंदर डालते हो तो as the name indicates name आपको कैसे बता रहा है hydra hydra for water ठीक है and then small h for hydration ठीक है और this delta h is for energy release यह heat released ठीक है अब हम आते हैं कि यह जो hydration energy के लवा एक पीछे में ने जिकर किया था कि जब NACL का crystal structure बने गा तो उसमें energy required होगी अब हम उस पे जाते हैं कि वो जो energy required होती है उससे क्या कहते है lettuce energy सबसे पहली चीज तो यह के lettuce energy उन चीज़ों की होती है जो crystal lettuce की form में exist करते है crystal lettuce की form में exist करते हैं ठीक है for example उनके crystal की कुई भी shape हो सकती है shape के हम उससे concern नहीं है लेकिन जो उसका crystal जब बनता है जब आपके दो atoms for example na plus or cl minus यह दूसरे से करीब आते हैं for example मैं कहूं के 1 sodium और 1 chlorine यह जो नो जब एक दूसरे के करीब आते हैं तो na cl बन जाता है और इस process में basically energy release होती है negative 787 kilo joules per mole ठीक है तो sodium chloride जब sodium और chloride ions यह आपस में मिलते हैं तो यह energy release होती है और यह basically वो energy है जो lettuce energy है जो इन दोनों के करीब आने के वज़े से system की energy reduce होई और उतनी energy बाहर निकल गए system से जब आप na cl को split करने की कोशिश करोगे तो basically आपको again इतनी ही energy required होगी ठीक है आपको जितनी आपके latest energy थी यह जितनी आपकी energy of formation भी इसको आप कहते हो enthalpy of formation भी कहते हो जितनी आपकी इतनी ही आपको plus अब देनी पड़ेगी endothermic reaction होगा इतने kilo joules per mole एक mole के हम बात करें ठीक है अगर आप single mole gaseous ions का जो है उसको dissolve करो और बहुत ही जादा पानी के अंदे ठीक है यानि बहुत ही जादा dilute solution आप बना दो ठीक है इसका single mole होना चाहिए यह जो आपके पास gaseous ions होता है ठीक है इस एक convention है आपको lattice energy का कुछ idea होगा कि यह basically एक energy होती है जिसकी बजह से एक structure बनता है crystal बनता है और उतनी energy आपको चाहिए होती है जब आपने crystal structure को break करना होता है ठीक है इस formula unit को जब आप ब्रेक करोगे तो इतनी energy चाहिए होगी अब एक बहुत ही interesting चीज़ जब आप पानी के अंदर डालते हो नमक को तो आप तो na CL डालते हो ना पानी के अंदर तो होता यह है कि सबसे पहले na CL split होता है na plus और CL minus के अंदर इस process के अंदर आपको energy required होती है और फिर यह होता है कि na plus और CL minus दोनों जो हैं यह पानी के अंदर dissolve हो जाते हैं किस तरीके से इस तरीके से disolution हो जाती है इनके get water molecules की layers आ जाती है ठीक है अब जब उनके get water molecules की layers आ जाती है तो of course कुछ नब कुछ energy release होगी और उस energy को हम लोग hydration energy कहते है sodium की जो hydration energy है वो होती है 390 kilo joules per mole ठीक है और यह negative sign के साथ है और जो chlorine की है वो है negative 384 kilo joules per mole ठीक है इस बात का मतलब यह हुआ कि अगर na plus na और cl दोनों पानी के अंदर dissolve होते हैं तो total कितनी energy hydration energy कितनी release होगी वो होगी 390 plus 384 जो के बनती है 774 kilo joules per mole इतनी energy release होगी जब आप पानी के अंदर mix करोगे na plus cl को but starting में आपको NACL के molecule को break करने के लिए energy required कितनी है वो है आपको 787 अब आप देखो कि जो आपकी lettuce energy है वो है 787 kilo joules per mole और जो आपकी hydration energy है वो है 774 kilo joules per mole इसका मतलब है आपको तोड़ने में ज़्यादा energy चाहिए और release कम होगी इसका मतलब यह हुआ कि वो जो बाकी energy है कितनी है 74 के बाद 84 85 86 87 13 kilo joules per mole यह energy जो है यह जो नमक है वो पानी के अंदर से एब्सॉब करेगा एब्सॉब करेगा पानी के अंदर से इसकी वज़ज़ से हो क्या यह energy किस फॉर्म में होगी heat फॉर्म में जब heat यह एब्सॉब करके यहां से इसी solubility तो होती है नमक निमिक्स तो होना ही होना है तो जब होना ही होना है इसका मतलब है कि वह गृट्रा ही जो 13 kilo joules है यह कहां से आएंगे यह पानी के अंदर से एब्सॉब करेगा यही वजह होती है कि पानी का जो टेंपरेचर होता है नमक दालने के बाद वह थोड़ा सा कम हो जाता है ठीक है आपका जो टेंपरेचर होत है और आपके जो हाइड्रेशन इनर्जी है कि हाइड्रेशन इनर्जी यह अपकी ज्यादा हो फैरे ज्द्री इनर्डाहूं फैंप साह सास्या होगा चुरुक्त थैप Washington Ne ही अप हो जाएगा छो एक्स्टा एंजी क्यों से डिल्टा है एच एच माइनस एंजी जैए यह यह एंजी है यह डिटरमन्ट करती है आपकी सौलिविलिटि को अगर यह जो आनसर है यह बहुत ही कम आज है जीरो से इसका इसका बात का मतलब है कि ही डिल्टर्रेशन एक वह भी जादा है फॉर एक्ज tsp ये कब होता है leix靴 में को ऑर डाल दूँचिक है तो आपके हडरीशन एइनर्जी जिए हुट्प लेटिस एनर्जी बहुत जाद बोटी तो वो मिक्स ही नहीं होता, वो solubile नहीं होता, तो insolubility जो आप कहते हो, insolubile वो तब होता है, जब hydration energy जो है आपकी फार्व जो बहुत कम होती है, latest energy और solubility, जब आपकी ये दोनों बहुत करीब होते हैं, एक दूसरे के, यूं कहलो, या जब आपके hydration energy काफी जाद होती है, अब हम थोड़ा सा वापिस actual topic के तरफ आते हैं, actual topic हमारा ये था, कि hydration energy किन चीज़ापे, factors upon which hydration energy depends, आपके जो hydration energy होती है, वो depend करती है, वो directly proportional होती है, आपकी charge to size ratio के, q by r, यहाँ पे r radius of atom है, और q जो है, वो charge of the atom है, ठीक है, जितनी आपका charge जादा होगा, उतनी आपकी hydration energy ज जादा होगी, ठीक है, और जितना आपका size जादा होगा, उतनी hydration energy कम होगी, अब आप इस figure में देखो, इस figure में आपके पास, top से bottom जब आ रहे हो, और इसको हम वैसे detail में discuss कर चुके हैं, कि आपका atomic size होता है, वो significantly increase करता है, एक extra shell की addition की वज़ा से, तो top to bottom इसका मतलब यह hydration energy, size increase कर रहा है, तो hydration energy reduce हो जाएगी, ठीक है, hydration energy reduce हो जाएगी, top to bottom, top to bottom, hydration energy decreases, ठीक है, यह आपका पहला point हो गया, इसके बाद जब आप top to bottom आ रहे होता है, यह और interesting चीज़ यह है, कि आपके let's say group 1 हे कि आप बात करते हो, इन सब के उबर charge सेम होता है, hydrogen plus 1, lithium plus 1, इनके oxidation state की में बात कर रहा हूँ, यह सब की सेम होगे, जब oxidation state सेम है, तो charge तो सेम है, तो Q1 इन सब में सेम है, आर जादा होने के वज़े से hydration energy decrease करतेगी, जब आप left से right side पे आते हो, जब आप left से right side पे आते हो, तो आपका size बहुत कम होने लग जाता है, size decreases, जिस बात क मतलब यह हुआ, कि आपका जो hydration energy है, वो बढ़नी चाहिए, और साथ में यह भी होता है, कि आपका group number vary कर रहा है, extra electron head होता जा रहा है, जिसके वज़े से आपका charge भी बढ़ता जाएगा, और जब charge आपका बढ़ता जाएगा, तो भी hydration energy ज्यादा होगी, तो इस बात का मतलब ठीक है, इसके बाद मैं आपको कुछ examples बता जेता हूँ, आप फर एक्जेमपल आप start करते हो, लीथियम से, जो आपके पास लीथियम है ना, इसकी जो आपके पास है, आप, आइनाजिशन, स्वारी, not आइनाजिशन, hydration energy, यह है 499, किलो जाओ स्परमोल ठीक है, और लीथिय जो top to bottom आपका radius इंक्रीस कर रहा है, और hydration energies की values कम हो रही है, और यह सब की सब negative sign के साथ है, ठीक है, इसमें अमोमने confusion होती है, बच्छे यह समझते है, वैसे अगर मैं आपसे पूछ हूँ, minus 499 नंबर बढ़ा है, यह minus 390 बढ़ा है, इसको आप यू मत देखो, कि यह जो with negative sign इसको मत देखा करो, negative sign यहाँ पर simply यह indicate कर रहा है, कि यह energy release हो रही है, ठीक है, इस negative sign को आप as a number के साथ, उसके magnitude के साथ consider नहीं करोगे, magnitude आप separately consider, top to bottom जब आप आ रहे हो, तो magnitude उसका decrease कर रहा है, ठीक है, इसलिए अब आप left से right साइट पर आते हो, sodium के बाद आपके पास आत 99 और फिर magnesium उसके बाद उसकी hydration energy 1891 अब देखो इतना ज़्यादा फर्क क्यों पढ़ गया, इसके ज़्यादा फर्क पढ़ने की दो वजवात है, एक तो यह, कि आपका जो size है, left to right आपका size increase करता है, और जो आपका charge है, वो भी जो आपका magnesium का charge है, वो sodium के निस्पत, sorry, left to right आ करता है, increase नहीं करता है, आपका left to right side पे decrease करता है size, उसकी वज़ा nuclear charge बढ़ रहा होता है, तो आपका size है left to right side पे, वो decrease कर रहा है, और आपका charge है, वो increase कर रहा है, तो charge के increase करने की वज़ा से, और size के decrease करने की वज़ा से इस दोनों factors favorable हैं, hydration energy की sense में, तो hydration energy significantly ज्यादा आजात है तो आप अगर magnesium से नीचे देखते हो, calcium, calcium की hydration energy है 1562, again आपको कम hydration energy होने की वज़ा, because आपका size increase कर रहा है, तीक है, और magnesium के बाद जो third element है, aluminum, आप क्या estimate क्या करते हो, first 390 है, second 18100 है, third कितनी होने चाहिए, 3000, इसकी 4600 hydration energy है, again उसकी reason में आपको बता चुका हूँ, दोनो factors favorable है size भी कम हो रहा है और charge भी बढ़ रहा है, ठीक है, so that's it about product trends, हमने start की थी बात, सबसे पहले atomic radius से, atomic radius, मैं summarize करते हो, हमने atomic radius से बात शुरू की थी, atomic radius के trends देखे सबसे पहले, atomic radius के बाद हम लोगों ने second ionization energy, और electron affinity के trends देखे, ठीक है, उसके बाद हमने electron negativity, को detail में देखा, वो क्या होती है, उसके trends देखे, उसके बाद हम लोगों ने metallic और non-metallic characters को देखा, इनके उपर proper discussion हुई, non-metallic, metallic character, और इसके उपर product table के elements के हम लोगों ने trends देखे, उसके बाद हम लोगों ने melting और boiling points को detail में discuss किया, melting और boiling points, finally, यह जो last two topics है, हमारे पास ती इन topics, oxidation state, oxidation state, electrical conductance, और आज का topic, यानि, hydration energies, इसके साथ ही हमारी जो periodic trends है, elements के, वो end हो रहे हैं, अभी तक हम जो भी discuss कर रहे थे हैं, वो सब कुछ elements से related था, तीक है, यानि, आप, एक, मैं आपको हमेशा एक element की बात करता था, iron की, carbon की, strontium की, किसी एक-एक element की में बात कर रहा होता था, प्रोडिक टेबल के अंदर, इससे जो हमारा next topic है, उसके अंदर हम लोग, product trends ही again discuss करेंगे, product trends, यह अब ड़ने की जुरुएत नहीं, यह बहुत ज्यादा नहीं है, product trends सिरफ हम लोगोंने तीन discuss करने हैं, आने वा यही करती है, properties, hyalides के अंदर, hydrides के अंदर और, oxides के अंदर, ठीक है, that's it